हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हरियाणा के अंदर बहने वाली नदियों के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही उनसे जो रिलेटेड या इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे और साथ में ही मैं आपको बताऊंगा कि किस नदी के ऊपर कौन सा बांध बना हुआ है। तो दोस्तों, जो सबसे इम्पोर्टेंट नदी है वो है यमुना और घग्गर। उसके साथ हम पढ़ेंगे जैसे टांगड़ी नदी, इसको टंगरी नदी भी कहा जाता है दोस्तों, मारकंडा है, उसके बाद सरस्वती है, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंदौरी नदी के बारे में, साहिबी नदी के बारे में और दोहन नदी के बारे में। फिर करेंगे हम डिस्कस कृष्णावती नदी के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है यमुना नदी और घग्गर। तो सबसे पहले यमुना के बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, जो यमुना नदी है वो यमुनोत्री नाम के ग्लेशियर से निकलती है, जो कि उत्तराखंड बंदरपूंछ के अंदर है। ठीक है दोस्तों, इसकी जो लंबाई है वो है टोटल तेरह सौ छहत्तर किलोमीटर और इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं दोस्तों सोम, पथराला और बुड्ढी, जो हरियाणा में यमुना की सहायक नदियां हैं। सारी यमुना की सहायक नदियों के बारे में हम बात नहीं करेंगे, इसकी बहुत सारी नदियां हैं, हम सिर्फ यहाँ उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे जो हरियाणा के अंदर हैं। और दोस्तों, जो यमुना नदी है उसके ऊपर दोस्तों बांध बने हुए हैं, एक हथिनी कुंड है, अंगपुर बांध है, किसाऊ बांध है, रेणुका और लखवार बांध। ये दोस्तों ये बांध यमुना नदी के ऊपर बने हुए हैं। दूसरा है हमारा दोस्तों घग्गर नदी, सबसे इम्पोर्टेंट जो है। तो दोस्तों, जो घग्गर नदी का उद्गम स्थल है, मतलब ये जहाँ से निकलती है उसका नाम है डगसाई, शिमला के अंदर है दोस्तों ये जगह, हिमाचल प्रदेश में पड़ता है शिमला, जैसा कि हमें पता है। एंड इसकी जो लेंथ है वो है 320 किलोमीटर, यानी कि 320 किलोमीटर की लंबाई है घग्गर नदी की। और इसकी जो सहायक नदियां हैं वो दो इम्पोर्टेंट नदियां हैं, जाजरा और कौशल्या। दोस्तों, इस कौशल्या रिवर के ऊपर ही कौशल्या नाम से एक बांध भी बना हुआ है, उसके बारे में फिर कभी डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ जो नदियां इंपॉर्टेंट हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और उनके ऊपर बने हुए बांधों के बारे में भी डिस्कस करेंगे, सहायक नदियों का जिक्र हम नहीं करेंगे। दोस्तों, अब हम बात करते हैं घग्गर नदी के ऊपर बने हुए बांधों की। सबसे पहले आता है दोस्तों इसके अंदर वीरराज, उसके बाद देखो दोस्तों कौशल्या बांध। ये कौशल्या बांध एक्चुअल में कौशल्या नदी पे है, लेकिन ये दोस्तों घग्गर की सहायक है, इसलिए इसको हम कौशल्या बांध को घग्गर नदी के ऊपर ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा चमाला बांध और उसके बाद है डंगराना बांध और है दीवान वाला बांध। <clears throat> ये दोस्तों बांध है जो घग्गर नदी के ऊपर बने हुए हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं दोस्तों सरस्वती नदी के बारे में। सरस्वती नदी का जो उद्गम स्थल है वो आदि बद्री, जिसको सिरमौरा भी कहा जाता है, हिमाचल प्रदेश के अंदर पड़ता है दोस्तों ये, यानी कि सरस्वती नदी का जो उद्गम स्थल है वो हिमाचल के अंदर है। इसकी जो सहायक नदियां हैं दोस्तों देखो टांगरी, मारकंडा और छुटांग, ये नदियां इसके अंदर ही मिल जाती हैं दोस्तों, इसी की सहायक नदियां हैं जिनके बारे में आगे डिस्कस करेंगे हम। और दोस्तों <clears throat> ये जो सरस्वती नदी है ये घग्गर के अंदर मिल जाती है, यानी कि ये कह सकते हैं कि जो सरस्वती नदी है वो घग्गर की एक सहायक नदी है। तो पंजाब के अंदर एक जगह है संगरूर, जहाँ पे ये घग्गर नदी के अंदर मिल जाती है। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं दोस्तों मारकंडा। <clears throat> मारकंडा जो नदी है उसका उद्गम स्थल है दोस्तों नाहन, ये भी हिमाचल के अंदर है दोस्तों। इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं रण, बेगना और नकटी। और इसके ऊपर कोई बांध बना हुआ नहीं है दोस्तों, कोई इम्पोर्टेंस नहीं रखता वो। अंत में जाकर दोस्तों ये जो है सेनिसा झील बनाती है, उसके अंदर मिल जाती है दोस्तों ये नदी। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं दोस्तों साहिबी नदी के बारे में। साहिबी नदी का जो उद्गम स्थल है वो दोस्तों बहरोड, बहरोड बोल सकते हैं उसको, बहरोड पहाड़ी जयपुर के अंदर पड़ता है दोस्तों ये। इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं सोता, बारकनिया नाला, इंदौरी नाला। ये दोस्तों नाले हैं। एक्चुअल में होता क्या है, पहले ये नदियां होती थी, लेकिन आज के टाइम पे इनके अंदर पानी तो फ्लो होता नहीं है, पानी आता नहीं है, तो इसलिए ये एक छोटे मोटे नाले के रूप में काम करती है। जब भी बारिश का पानी आता है, बारिश होती है, तो दोस्तों ये एक नाले के रूप में काम करती हैं। दोस्तों अगर साहिबी नदी के ऊपर बांध की बात करें तो दोस्तों मैसानी बैरेज जो धारूहेड़ा के अंदर है वो इसके ऊपर बना हुआ है। नेक्स्ट है हमारी जो टांगरी नदी। टांगरी नदी का जो उद्गम उद्गम स्थल है दोस्तों वो है मोरनी हिल्स पंचकुला के अंदर। और मैं आपको बता दूं ये जो मोरनी हिल्स है इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है दोस्तों करो। ये पीछे एसएससी ने HSSC ने gram sachiv के एग्जाम में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। दोस्तों बाद में ये जो है ना मुलाना के पास मारकंडा नदी में भी मिल जाती है। हमने जैसे कि पीछे पढ़ा भी था कि ये मारकंडा की सहायक नदी है दोस्तों टंगरी। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं दोस्तों चेतंग नदी। चेतंग नदी का जो उद्गम स्थल है वो शिवालिक, हिमाचल प्रदेश के अंदर शिवालिक की पहाड़ियों में दोस्तों। और इसकी जो सहायक नदी है वो राक्षसी है दोस्तों। राक्षसी नाम की नदी चेतंग की सहायक नदी है। अब हम बात करते हैं दोहन नदी की। दोहन नदी दोस्तों एक बरसाती नदी है, ये वैसे नदी नहीं है, मतलब जब बरसात होती है तभी इसके अंदर पानी आता है। राजस्थान के सीकर जिले से दोस्तों, सीकर जिले के अंदर एक जगह है नीम का थाना, और उसके पास ये गांव है मंडोली, उस गांव से दोस्तों ये नदी निकलती है। ये जो साहिबी नदी की एक सहायक नदी है दोस्तों दोहन नदी, जो बाद में जाके यमुना के अंदर मिल जाती है। नेक्स्ट है हमारी दोस्तों कृष्णावती नदी। कृष्णावती नदी है दोस्तों, इसको कंसुती भी कहा जाता है। राजस्थान का एक जिला है राजसमंद, उसमें दोस्तों दरीबा तांबे एक जगह है अरावली रेंज के अंदर, वहाँ से इसका दोस्तों उद्गम स्थल बताया जाता है। और दोस्तों ये एक वर्षा पर आधारित नदी है, यानी कि ये प्राकृतिक रूप से नहीं बहती है। कुछ टाइम पहले प्राकृतिक प्राचीन टाइम में अगर हम बोलें तो उस टाइम पे ये एक प्राकृतिक नदी के रूप में थी, लेकिन बाद में क्या होता है कि कुछ नदियाँ ऐसी हैं जो सूख जाती हैं और सूखने के बाद वो या तो एक नाला बन जाते हैं या फिर वो एक वर्षा आधारित नदी बन जाते हैं, यानी कि जब वर्षा होगी तभी उनके अंदर पानी आएगा। दोस्तों हरियाणा में महेंद्रगढ़ जिले में ये दोस्तों गायब हो जाती है कृष्णावती नदी, यहाँ जहाँ यह साहिबी नदी की सहायक नदी है। तो दोस्तों ये जो कृष्णा नदी है ये एक साहिबी की भी सहायक नदी।